गर्मी में सुलाओगी? लो, फिर लाइट चली गई। अरे गर्मी क्या आई, बिजली वालों का तो अत्याचार शुरू हो गया। देखो तपती दोपहर में लाइट काट ली, अब पता नहीं कब बिजली आएगी। अब पूरी दोपहर बैठकर हाय हाय करते रहो। आने दो आज गुड्डू के पापा को, आज ही इनसे कहकर इन्वर्टर लगाऊंगी। अरे इतनी गर्मी में एक एक मिनट बिजली के बिना गुजारा करना कितना मुश्किल है। ठीक कह रही हो दीदी, आज ही बात करते हैं कि अब बिना इन्वर्टर के हमारा गुजारा नहीं है। शाम के समय जब आशीष और विनीत ऑफिस से घर आते हैं तो उनकी पत्नियां दिन में होने वाले पावर कट के बारे में बताती है। रोज लाइट जाने लगी है अब तो। एक बार जो जाती है ना, दो घंटे से पहले वापस आने का नाम नहीं लेती। बेचारे बच्चे इतनी धूप में स्कूल से लौट कर आते हैं और घर पर एक पंखा तक नसीब नहीं होता उनको। देखो अब ऐसे गुजारा नहीं चलने वाला, आप लोग एक इन्वर्टर लेकर आइए। ये लोग ठीक कह रहे हैं भैया, आजकल गर्मी जितनी तेज़ी से बढ़ रही है ना, इन्वर्टर के बिना गुजारा नहीं है। और मैं देख रहा हूँ आजकल लाइट भी कुछ ज़्यादा ही कटने लगी है। पत्नियों की बात सुनकर दोनों भाई जाकर एक इन्वर्टर खरीद कर घर ले आते हैं। चलो ये बात अच्छी हुई कि घर पर इन्वर्टर आ गया। अब बिजली कटती है तो कटे, कम से कम सुकून से पंखे की हवा में तो बैठेंगे। इतनी गर्मी में पसीना तो नहीं बहाना पड़ेगा। अगले दिन दोपहर के दो बजे। अरे बहू देखो तो लाइट चली गई है। अब तुम दोनों ऐसा करो, अपने अपने कमरे का लाइट और पंखा बंद करके ना हॉल में आकर बैठ जाओ। जब तक लाइट नहीं है एक ही पंखे में गुजारा कर लो सब लोग। अरे माँ जी, अब तो घर में इन्वर्टर लग गया है ना, अब क्या टेंशन है। और पूरा दिन काम करते करते थक के चूर हो जाते हैं हम। दोपहर के समय तो ज़रा सा आराम करने का मौका मिलता है, उसमें भी आप ये चाह रही हैं कि हम हॉल में मूर्ति बनकर बैठ जाएं। देखो सिर्फ एक पंखे की तो बात है, तो मैं तो अपने कमरे में लेटी हुई हूँ, और अगर ज़्यादा देर तक लाइट नहीं आएगी ना तो मैं खुद पंखा बंद करके बाहर आ जाऊंगी। बड़ी बहू की तरह ही छोटी बहू भी बहाना बनाकर अपने कमरे में चली जाती है और पंखा चलाकर सो जाती है। कुछ देर के बाद, अरे तुम लोगों को समझ में नहीं आ रहा क्या? मैं यहाँ पर आराम कर रही हूँ, तब से शोर मचाए जा रहे हो। जाओ जाकर बाहर हॉल में खेलो।
अरे मम्मी, इतनी गर्मी में बाहर कहाँ जाकर खेलेंगे? और बाहर ना दादी पंखा चलाने से मना कर रही है, इसलिए हम लोग तो यहीं पर खेलेंगे।
दो मिनट का सुकून नहीं है इस घर में। अच्छा तुम लोग ऐसा करो, टीवी चलाकर देख लो, लेकिन अब मुझे किसी के चिल्लाने की आवाज नहीं सुनाई देनी चाहिए।
ठीक है मम्मा, थैंक यू.
चल अंशिका, मम्मा के साथ तुम भी एक घंटा लेट जाओ, फिर उठकर अपना होमवर्क कर लेना।
नहीं मम्मा, आज मुझे बहुत सारा होमवर्क मिला है, मुझे अभी करना पड़ेगा वरना कंप्लीट नहीं होगा।
अच्छा ठीक है, तुम अपना होमवर्क कर लो, लेकिन मुझे डिस्टर्ब मत करना, मुझे थोड़ी देर आराम करना है, समझी? दोनों देवरानी जेठानी अपने अपने कमरे में सो गई थी और उनके बच्चे टीवी और लाइट चलाकर अपने अपने कामों में व्यस्त थे। शाम के साढ़े चार बजे।
अरे कहाँ हो तुम दोनों? अब कमरों से बाहर निकलोगी? जरा चाय तो दे दो। अब तो पंखे से भी हवा नहीं आ रही, लेकिन मजाल है इनकी नींद खुल जाए। लगता है इन्वर्टर की चार्जिंग खत्म हो गई, पता नहीं लाइट कब आएगी। सास की आवाज़ सुनकर दोनों देवरानी जिठानी को होश आता है कि उन्होंने इन्वर्टर से ही टीवी, पंखा, लाइट सब चला रखा है, जिसके कारण इन्वर्टर की चार्जिंग ढाई घंटे में ही खत्म हो गई है। हड़बड़ाकर अपने अपने कमरे के लाइट पंखा बंद करने के बाद दोनों कमरे से बाहर निकलती हैं। माँ जी बिना बात ही परेशान होती हैं आप, लाइट अभी आती होगी। इन्वर्टर का क्या है, फिर चार्ज हो जाएगा। इन्वर्टर का तो काम ही है दिन भर चार्जिंग और डिस्चार्ज करना, इसमें इतना टेंशन लेने वाली क्या बात है। हाँ हाँ, तुम दोनों महारानी तो आराम से चादर तान कर सो गई। अब इन्वर्टर में इतना भी दम नहीं बचा कि हॉल का पंखा चल जाए। अब गर्मी में बैठकर चाय पीनी पड़ेगी। पाँच बजे के आसपास लाइट आती तो है, लेकिन हर आधे घंटे में लाइट का आना और जाना लगा रहता है। रात के साढ़े नौ बजे खाना खाने के बाद सभी लोग अपने अपने कमरों में आराम करने के लिए जा रहे थे कि तभी फिर से लाइट कट जाती है।
अरे फिर लाइट कट गई, लगता है हमारे नसीब में तो सुकून से सोना लिखा ही नहीं है।
अरे भैया क्यों टेंशन लेते हो, भूल गए अब हमारे घर इन्वर्टर आ गया है। अरे ठाठ से सोएंगे पूरी रात, चिंता की कोई बात नहीं है।
अरे हाँ, मैं तो भूल ही गया था, अब हमें लाइट के जाने का क्या डर। अच्छा चलो ठीक है, गुड नाइट।
दोनों भाई खुशी खुशी अपने कमरे में सोने के लिए चले जाते हैं, लेकिन आधे घंटे के बाद ही उनके कमरे के पंखे बिल्कुल डाउन हो जाते हैं।
लो पंखा तो दम तोड़ गया, हवा का तो नामो निशान नहीं है। ऊपर से इस कमरे में दम और घुट रहा है, बाहर आंगन में ही लेट जाते हैं।
अब तो ये रोज़ की बात हो गई थी। रोज़ ही रात के समय जब दोनों भाई सोने के लिए कमरे में जाते, आधे एक घंटे के बाद इन्वर्टर की बैटरी डाउन हो जाती और फिर उसके बाद वो जाकर आंगन में ही अपना बिस्तर लगा लेते। एक दिन,
अरे छोटे तू भी आ गया आंगन में, पता क्या फ़ायदा हुआ इन्वर्टर लगाने का। लगता है कल की तरह पूरी रात जाग कर काटनी पड़ेगी। इन बिजली वालों ने तो नाक में दम करके रख दिया है।
लेकिन मुझे तो ये समझ में नहीं आ रहा भैया कि इन्वर्टर की चार्जिंग ऐसे आधे घंटे में कैसे ख़त्म हो जाती है।
अरे कैसे ख़त्म हो गई, तुम दोनों की बीवियां हैं ना, पूरा दिन दल्लू के दशहरे उड़ाती है दोनों।
मतलब मैं कुछ समझा नहीं।
अरे तुम दोनों की बीवियां पूरा दिन अपने अपने कमरे में पंखे लाइट जलाकर बैठती हैं, तो इन्वर्टर तो बंद होना ही है। यकीन ना हो तो पूछ लो अपनी पत्नियों से। क्या माँ जी, अब पूरा दिन काम करेंगे तो क्या अपने कमरे में थोड़ी देर के लिए आराम नहीं कर सकते? इसमें सुनाने वाली क्या बात है? और पंखा ही तो चलाया है मैंने, कौन सा कमरे का एसी चला लिया था जो आप ऐसे शिकायत कर रही हैं?
अरे ठीक ही तो कह रही है माँ जी, जब मैं अपने कमरे का पंखा चला चुकी थी तो तू आकर मेरे कमरे में नहीं लेट सकती थी। तुझे अपने कमरे में अलग से पंखा चलाना ज़रूरी था क्या? मेरा मुंह मत खुलवाइए दीदी, मुझे सब पता है। पूरी दोपहर आपके कमरे से टीवी की आवाज़ आ रही थी, इसका मतलब आपने इन्वर्टर से टीवी चला रखा था। मैं कुछ बोल नहीं रही हूँ, इसका मतलब ये नहीं कि मैं जानती नहीं हूँ। हाँ हाँ चला रखा था मैंने टीवी, किसी का डर पड़ा है क्या? इतनी दोपहर में बच्चों को बाहर तो खेलने के लिए नहीं भेज सकते। अरे दिन में बच्चे टीवी भी नहीं देखेंगे क्या? देख लिया, लग गया ना सबको पता कि पूरा दिन इन्वर्टर का इस्तेमाल किसने किया है, और माँ जी को तो सिर्फ मैं ही दिखाई देती हूँ। अरे इन्वर्टर इस्तेमाल करने के लिए ही तो लगाया है, छोटी छोटी बातों का बतंगड़ क्यों बनाने लगते हैं सब लोग। और इन्वर्टर का ना आधा पैसा हमने भी दिया है, तो किसी का डर तो पड़ा नहीं है कि हम भी खुलकर इस्तेमाल करेंगे इन्वर्टर का। और आप ही बताओ ना, इतना बड़ा परिवार है हमारा, एक सिंगल बैटरी का इन्वर्टर आखिर कितनी देर काम करेगा? गर्मियों में बिजली कितनी कटती है ये बात किसी से छुपी तो है नहीं। अगर इन्वर्टर के होते हुए भी हमें गर्मी में ही बैठना हो तो आप ही बता दो इन्वर्टर का फायदा क्या है?
इन दोनों को समझाना तो बहुत मुश्किल है भैया। ऐसा करते हैं हम लोग इन्वर्टर की पावर ही डबल करवा देते हैं, फिर ये झंझट खत्म हो जाएगा।
ठीक कह रहा है छोटे, ऐसा ही करते हैं। चल कल ही चलकर इन्वर्टर की पावर डबल करवा देते हैं।
इन्वर्टर की पावर डबल हो जाने से अब घर में एक अलग ही खुशी का माहौल हो गया था। अभी तक जो थोड़ा बहुत हाथ खींचकर इन्वर्टर का इस्तेमाल होता था, अब तो जैसे सबकी मौज आ गई थी दोपहर के समय। अंशिका, गुड्डू, सब लोग आ जाओ, यहीं हॉल में नीचे बिस्तर लगा लो। माँ जी कहती है ना, जब इन्वर्टर चले तो सब एक कमरे में बैठा करो, तो अब से दोपहर में ना सब लोग इसी हॉल में बिस्तर लगाया करो। अरे वाह छोटी बहू, आज तो बड़ी समझदारी की बातें कर रही है तू। क्या बात है, ऐसा क्या खा लिया था सुबह सुबह? मैं तो बचपन से ही समझदार हूँ माँ जी, वो अलग बात है कि आपको मेरी समझदारी के बारे में पता देर से चला। अरे बहू, दिमाग तो खराब नहीं हो गया तेरा? इन्वर्टर से एसी चलाएगी क्या? और नहीं तो क्या, ये डबल बैटरी का इन्वर्टर क्या शोकेस में सजाने के लिए खरीदा है? अरे आराम से बिंदास होकर एसी चलाएंगे। सब लोग चादर तान के सो, अब इन्वर्टर कहीं नहीं जाने वाला। अब तो दिन रात मजे से एसी में सोएंगे। सास के समझाने का दोनों बहुओं पर कोई असर नहीं था। डबल बैटरी इन्वर्टर लेने के बाद तो वो दोनों अब बिल्कुल चिंता मुक्त हो गई थी रात के समय।
माँ, अब तो आप लोगों को कोई परेशानी नहीं हो रही है ना? चलो जल्दी से खाना निकाल दो, उसके बाद अपने अपने कमरे में सोएंगे।
खाना खाने के बाद दोनों भाई खुशी खुशी अपने कमरे में सोने के लिए चले जाते हैं। रात के दो बजे गर्मी से बड़े भाई की नींद टूटने लगती है।
अरे यार, आज फिर पंखा बंद हो गया। लगता है मेरे नसीब में चैन से सोना लिखा ही नहीं है।
विनीत गुस्से में बड़बड़ाता हुआ कमरे से बाहर निकलता है तो देखता है छोटा भाई और माँ पहले से बैठे आंगन में पंखा झल रहे हैं।
आओ भैया, ये लो आपके लिए भी पंखा है, आप भी हमारे साथ बैठकर झलो।
अब ये मत कहना माँ कि आज दोपहर में आप सब एसी चलाकर सोए थे, इसीलिए रात को इन्वर्टर में बैटरी नहीं बची।
अरे बेटा, तू तो खुद ही इतना समझदार है, तुझे कुछ भी बताने की जरूरत ही कहाँ है। ये ले पंखा झल, इन सब बातों में ना कुछ नहीं रखा। आप लोग क्या देख रहे हो? आपको क्या लग रहा है कि दोनों बहुएं सुधरने वाली हैं? <laughs> भूल जाइए, ये तो है कहानी घर घर की। सीतापुर गांव में रहती थी एक चुड़ैल, लेकिन इस बात से गांव के लोग अनजान थे।
जब तक पूरे गांव की एक एक औरत के गहने मेरे पास नहीं आ जाते, मैं इस गांव को छोड़कर नहीं जाऊंगी, चाहे इसके लिए मुझे लोगों को गायब ही क्यों ना करना पड़े।
दूसरी तरफ गांव की औरतें बात कर रही थी। अरे सुन रही हो, ये देखो मैंने कल ही नया हार बनवाया है सोने का, कैसा लग रहा है? बहुत ही अच्छा। अच्छा है ना, पहले तुम पहनो फिर शादी में अपनी होने वाली बहू को दे देना। <laughs> और क्या, सोने चांदी का यही तो फायदा है, जितना पुराना उतना महंगा। लेकिन एक एक पैसा बचाकर ये लेना सच में बहुत मुश्किल हो रहा था मेरे लिए। तभी वहां पहली का पति आ जाता है।
गांव में एक औरत के घर के सोने के सारे गहने चोरी हो गए। लोग बातें बना रहे कि गांव में कोई चोर घुस आया है जो घर की कोई चीज को हाथ नहीं लगाता, पर सिर्फ सोने के गहनों को ही चुराता है। अब तुम ना अपने ये गहने संभाल कर रखना।
हे भगवान, ये क्या बोल रहे हैं? ये तो वही बात हो गई कि गांव बसा नहीं और लुटेरे पहले आ गए। दूसरी तरफ गांव के ही एक घर में रंजना रहती थी। उसके पति का गांव में चाउमीन का ढेला था। एक दिन उसके घर में एक औरत आती है। अरे रंजना, तू गांव में नहीं है तो सोचा तुम्हें बता दूं। गांव में बात चल रही है कि गांव में एक चोर घुस आया है जो घरों के सोने के गहने चुरा लेता है। <laughs> अरे मैं तो सिर्फ ये कान की छोटी सी बाली ही सोने की पहनती हूँ, बाकी गहने तो मैंने गांव के बैंक में लाकर रखे हैं।
ये क्या होता है? ना बाबा ना, हमारे गांव की औरतें तो गहने अपने पास ही रखती है। जब कहीं जाना हो तो बस अलमारी से गहने निकालो और पहन लो। <laughs>
दूसरी तरफ एक औरत हाथ में टोटके वाली छोटी सी गुड़िया लेकर घर में चली आती है। अरे कोई है? घर की औरत है क्या? क्या है ये गुड़िया? ये कोई ऐसी वैसी गुड़िया नहीं है, ये जादुई गुड़िया है। इसको घर की अलमारी में रखना। अगर तुम्हारे घर पर किसी की बुरी नजर होगी तो रात भर में ये पतली सी गुड़िया मोटी हो जाएगी। मैं कल आकर ये गुड़िया ले जाऊंगी और तुम्हारे घर की सारी बुरी नजर छूट जाएगी, समझी? अरे वाह, ये तो बहुत कमाल की गुड़िया है, दे दो। कितने की है एक? अरे नहीं नहीं नहीं, ये फ्री की है। मेरा काम इस पूरे गांव को बुरी नजर से दूर रखने का है। हाँ। <laughs> भली औरत उसके हाथ से वो गुड़िया लेकर अलमारी में रख देती है, लेकिन अगली सुबह जब वो उस गुड़िया को देखती है तो पतली सी गुड़िया मोटी हो चुकी होती है। हे भगवान, ये क्या? किसने मेरे घर को बुरी नजर से बांध रखा था? तभी वो गुड़िया वाली भी आ जाती है। <laughs> मैंने कहा था ना, घर पर बहुत ज्यादा बुरी नजर है, लाओ ये गुड़िया मुझे दे दो। औरत वो गुड़िया उठाकर उसे दे देती है। गुड़िया हाथ में आते ही वो औरत उसे लेकर सीधे गांव के बाहर की खाली हवेली में चली जाती है और साधारण औरत से चुड़ैल बन जाती है।
अरे पगली, गांव वाली इस गुड़िया के पेट में तेरे घर के सारे गहने हैं।
इतना बोलकर वो गुड़िया को फाड़ देती है और सारे गहने निकाल लेती है। वहीं दूसरी तरफ, हे भगवान, मेरे घर के सारे गहने चोरी हो गए। उस औरत के घर के आसपास लोगों का जमावड़ा हो जाता है और लोग बातें करने लगते हैं।
लो जी, ये भी घर गया। पता नहीं कौन चोर है जो इतनी होशियारी से गहने चुरा लेता है।
कुछ समझ में नहीं आ रहा कि कौन है। लोग तो घर से कहीं जाते भी नहीं है, ना ताला लगे ना घर खाली हो, फिर भी रातों रात गहने चोरी हो जाते हैं। अरे हम तो कहते हैं लोगों को बारी बारी चौकीदारी करनी चाहिए, चोर को तो पूरे गांव वाले मिलकर पकड़ ही लेंगे।
लोग बारी बारी घरों की चौकीदारी भी करते हैं, लेकिन चोरी होने का सिलसिला रुकता ही नहीं। फिर एक दिन रंजना के पड़ोस से भी रोने की आवाज आती है।
अरे आज ही घर की बुरी नजर उतरी और आज ही सारे गहने भी चोरी हो गए।
कैसी बुरी नजर? क्या हुआ था? तभी वहां उस औरत का पति भी आ जाता है जिसके घर में गहनों की चोरी हुई थी।
हाँ हाँ, मेरी बीवी ने भी किसी गुड़िया को घर में बुरी नजर उतारने के लिए रखा था, लेकिन अगले दिन गहने चोरी हो गए।
अब रंजना को कुछ कुछ बात समझ में आ जाती है। वो गांव वालों से कहती है, देखिए अब आप लोग चिंता ना करें, जल्द ही चोर पकड़ा जाएगा। उस नजर उतारने वाली गुड़िया को आज मेरे घर कोई भेज देना। फिर क्या था, चुड़ैल को लोग रंजना के घर भेजते हैं।
पहली बार देखा है कोई खुद लुटने को तैयार बैठा है।
तो तू है जिसे घर की बुरी नजर उतारनी है। ये ले गुड़िया, ये सुबह तक मोटी हो गई तो समझो तुमको और तुम्हारे घर वालों को नजर लगी है।
हाँ हाँ, मैंने काफी सुना है, तुम ये गुड़िया मेरे घर छोड़ देना।
<laughs> अरे क्यों नहीं, कल सुबह आऊंगी जब गुड़िया तुम्हारे घर की सारी बुरी नजर लेकर मोटी हो जाएगी, ठीक है? अब क्या था, रात को रंजना ने पूरी नजर गुड़िया पर रखी। वो अपने पति और गांव के कुछ लोगों को घर की खिड़की से घर के अंदर नजर रखने को कह देती है और फिर जो नजारा सब देखते हैं वो हैरान करने वाला होता है। गुड़िया धीरे से अलमारी खोलकर बाहर आती है। अलमारी के सारे गहने लेकर घर में जहां जहां गहने होते हैं वो लेकर अपने मुंह से खा जाती है। वो जितने गहने खाती उतनी ही मोटी हो जाती और फिर अलमारी में बंद हो जाती है। गांव वाले डर के मारे वहीं बेहोश हो जाते हैं। लेकिन सुबह जब वो औरत गुड़िया लेने आती है, रंजना उसका सामना करती है।
ये देखो गुड़िया कितनी मोटी हो गई है, लगता है मेरे घर में बहुत लोगों की नजर लगी है।
<laughs> लाला, ये गुड़िया मुझे दे दे, अरे बहुत कीमती गुड़िया है ये। तेरे घर की सारी बुरी नजर मैं गांव के बाहर वाली हवेली में फेंक आती हूँ। शाम को फिर लोगों के घर इसे लेकर जाना है ना, इसमें तो मेरी जान बसती है, जान।
रंजना गुड़िया को चुड़ैल की तरफ बढ़ा देती है, लेकिन फिर वापस ले लेती है और गुड़िया के हाथ मोड़ देती है। जैसे ही गुड़िया के हाथ मोड़ती है, चुड़ैल का हाथ भी मुड़ जाता है। अच्छा, तो ये वो गुड़िया है जिसमें तुम्हारी जान बसती है। अब सुन चुड़ैल, तेरी सारी हकीकत सबके सामने आ गई है। या तो गांव वालों के गहने लौटा दे, नहीं तो मैं इस गुड़िया की गर्दन मोड़ दूंगी। चुड़ैल डर जाती है।
अरे नहीं नहीं, मेरी गुड़िया दे दो, मैं सबके गहने वापस कर दूंगी।
ठीक है, अब भी जा और सबके सारे गहने वापस कर, चल निकल यहां से। चुड़ैल सबके गहने लौटा कर रंजना के पास आती है।
ला ला दे मेरी गुड़िया रंजना, इसके अंदर के गहने निकाल ले, लेकिन गुड़िया वापस दे दे।
लेकिन रंजना जानती थी कि जैसे ही गुड़िया चुड़ैल को देगी उसकी शक्ति वापस आ जाएगी। <laughs> चुड़ैल, तू तो चुड़ैल ही रहेगी, ये मैं जानती हूँ। <laughs>
अरे नहीं नहीं नहीं, नहीं मैं गांव छोड़कर चली जाऊंगी, किसी को परेशान नहीं करूंगी, वादा करती हूँ मैं।
लेकिन रंजना उसकी एक बात नहीं सुनती और गुड़िया का सर उसके शरीर से अलग कर देती है। चुड़ैल सर अलग होती ही गायब हो जाती है। गांव वाले रंजना के साहस और बुद्धि की खूब प्रशंसा करते हैं।